इस वक्त एक बड़ी खबर आपको बताएं जहां पे पिशोरी लाल शर्मा जो है वो 15,000 से जादा वोटों से आगे चल रहे हैं जबकि अब उत्राखन की 5 सीटों की बात करते हैं उत्राखन की 5 सीटों पर बीजेती के प्रतियाशी अभी आगे चल रहे हैं यह उत्राखन की तस्वीर है नैनिताल सीट पर अजे भट 11,446 वोटों से आगे चल रहे हैं जबकि अलमोडा सीट पर अजे टमठा 69,752 वोटों से आगे चल रहे हैं उत्राखन की 500 सीटों पर भारतिये जन्ता पार्टी के उमीदवार अभी बढ़त बनाये हुए हैं और एक बड़ा अंतर दिखाई दे रहे हैं और यह बड़ा अंतर जो है हरिद्वार सीट पर भी त्रिवेंदर रावत 25,528 वोटों से आगे चल रहे हैं तो बिल्कुल यह देखे यह जो तस्वीर है वो सामने आ रहे हैं कि पांच सीटे जो हैं वो पांचो सीटों पर इस वक्त भारतिये जन्ता पार्टी के जो उमीदवार हैं वो बड़ी बढ़त उन्होंने बना रखिया उत्राखन की पांचों सीटों पर और यहां 99 साल सीट पर अजे भट 116,466 वोट से आगे चल रहे हैं जबकि अल्मोडा सीट पर अजे टंटा 69,752 वोट से आगे चल रहे हैं बिल्कुल और राजे जिस तरीके से देखा जाए पोड़ी सीट पर अनिल बलूनी 33,287 वोटों से आगे चल रहे हैं कुल मिलाकर उत्राखन की बात की जाए तो पांचों ही लोग सबास सीटों की अगर बात की जाए तो यहां पर बीजे पी बड़त बनाए हुए है और तमाम रहलिया की गई बीजे पी की तरब से और विपक्ष की तरब से लेकिन ऐसे में अगर बात की जाए लगातार उत्राखन की तरब से बीजे पी जो है बढ़त बनाए हुए है क्योंकि इस दोरान लगातार बीजे पी की तरब से तमाम कैंपेनिंग भी की गई है और ऐस प्रवाद की जाए तो बीजेपी के विश्वदीप सिंग पीछे चल रहे हैं यानि कि खुल मिलाकर उत्राखंड की और उत्रप्रदेश की आपको जानकारी देरे मेंका गांधी जो कि सुल्तानपुर से हैं और इस दुरान वो भी पीछे चल रही है खुशिन अगर की अगर बात की जाए स्वामे पिरसाद मोर्या पीछे चल रहे हैं यानि कि उत्रप्रदेश की अगर बात की जाए तो बड़ा फेर पदल अभी तक नजर आ रहा है अमरोहा से बीजेपी के चौधरी कवर सिंगतावर पीछे चल रहे है पीछली बार की बात करें दानिश अली रहे है यहाँ पर जो कि इस बार की अगर बात करें तो कड़ा मुकाबला जड़ू देखा जा रहा है यहाँ ने रामायर में काम किया और उसको लेकर बीजेपी जब चुनावी मैदान में ने लेकर आए तो बड़ा हिंशोर गुल देखने